पे मैंने आप लोगों को न्यूमेरिकल्स दिए थे दो। होप आई आप लोगों ने उन्हें सोल्व कर लिया होगा और उनके सॉल्यूशंस देखो आप लोग। पहला सवाल था कि अगर एक चार्ज है माइनस क्यू और एक दूसरा चार्ज है प्लस चार क्यू, तो तृतीय आवेश की स्थिति, चिन्ह तथा मान क्या होना चाहिए कि वो ये संपूर्ण निकाय किसमें रहे, साम्यावस्था में, और ये शायद 10 मीटर था, ठीक है। तो तृतीय आवेश, पहली बात तो तृतीय आवेश की साम्यावस्था किधर होगी, इधर या इधर? अच्छा बीच में तो होगी नहीं, क्यों? क्योंकि दोनों के चिन्ह क्या हैं, विपरीत, तो या तो इधर होगी या इधर होगी। तो हमें पता है कि किधर होनी चाहिए, हल्के आवेश के पास। तो हल्का आवेश ये है तो इसके पास, तो यहाँ पे कहीं पे साम्यावस्था होगी। और मान ली कि ये दूरी कितनी है एक्स, तो मान लो क्यू है, अब ये प्लस भी हो सकता है माइनस भी, पहले इसकी साम्यावस्था देख लें, फिर इसकी देख, इसकी साम्यावस्था के हिसाब से फिर इसका चिन्ह भी डिसाइड कर लेंगे। तो मान लो कितनी दूरी पे है एक्स, तो इस पर कुल बल, ये इसको क्या करेगा, क्या करेगा, इस, इसकी वजह से इस पर बल, मान लो ये प्लस का है अभी, तो इसकी वजह से इस पर बल इधर और इसकी वजह से इस पर बल इधर, ठीक है। तो पहली बात इसको अपन ने प्लस का मान लिया, प्लस का मान रहे हैं अभी, मान रहे हैं अपन, ठीक है ना। तो इस पर कुल बल क्या होना चाहिए, जीरो। तो इस पर कुल बल जीरो होगा, तो इसकी वजह से इस पर बल लिख दो, क्या आएगा, के क्यू क्यू बटा एक्स स्क्वायर, और इसकी वजह से इस पर बल बराबर के चार क्यू इंटू क्यू बटा दस प्लस एक्स का होल स्क्वायर, और यहाँ से अपन एक्स का मान निकाल लेंगे। तो वन अपॉन एक्स स्क्वायर बराबर चार बटा ये का स्क्वायर, दोनों तरफ का अंडर रूट ले ले तो क्या आ जाएगा, एक बटा एक्स बराबर one upon ten plus x. यहाँ से जब इसे सोल्व, दो प्लस एक्स, दो अपॉन टेन प्लस एक्स, इसे सोल्व करोगे तो देखो ये इधर चला जाएगा, इधर आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा टेन प्लस एक्स बराबर दो एक्स, तो यहाँ से एक्स बराबर कितना आ गया दस मीटर। तो मतलब यहाँ से ये दूरी कितनी होनी चाहिए दस मीटर, तो ये तो इसकी साम्यावस्था हो गई। अब इसकी साम्यावस्था, अब इसकी साम्यावस्था देख रहे हैं तो माना कि ये क्या है प्लस, अगर ये प्लस है तो इसे क्या कर रहा होगा इधर आकर्षित, और ये इसे क्या कर रहा होगा इसे इधर आकर्षित। हाँ दोनों की दिशा विपरीत है, तो दोनों की दिशा विपरीत है तो इनके मापांक क्या कर दें समान, तो इसकी वजह से इस पर बल कितना लग रहा है के चार क्यू इंटू क्यू बटा दस का स्क्वायर बराबर इसकी वजह से इस पर बल, या सॉरी इसकी वजह से इस पर बल इधर, क्योंकि इसको प्लस माना है ना, आकर्षित कर रहा होगा, तो कितना आ जाएगा बोलो के क्यू क्यू बटा दस का स्क्वायर, क्योंकि एक्स बराबर दस आ गया, इससे कट गया, एक क्यू से एक क्यू कट गया, के से के कट गया, और, और कुछ नहीं। तो देखो यहां से क्यू बराबर कितना आ गया चार क्यू, क्यू का मान कितना आ गया? चार क्यू, और वो भी किसका? प्लस का। ये चिन्ह तो अपन पहले भी देख चुके हैं। तो इसका मतलब इसकी साम्यावस्था आ गई और इसकी साम्यावस्था आ गई। इस पर इन दोनों के कारण बल ज़ीरो, इस पर इन दोनों के कारण बल ज़ीरो, इस पर इन दोनों के कारण ज़ीरो। तो स्थिर वैद्युतिकी में क्रिया प्रतिक्रिया के नियम से हम बोल सकते हैं कि इस पर भी कुल बल क्या होगा? ज़ीरो। तो जब भी तीन आवेश दे दिए जाएँ तो आप दो पर ज़ीरो बल प्रूव कर दो तो तीसरे पे अपने आप बल ज़ीरो हो ही जाएगा। तो इसका मतलब इस क्यू का चिन्ह क्या होना चाहिए? प्लस मान चार क्यू, छोटे आवेश का चार गुना। और तीसरी बात स्थिति कि ये जो छोटा वाला आवेश है इससे इधर 10 मीटर की दूरी पर। तो ये आपके पहले सवाल का आंसर। दूसरा सवाल, दूसरा क्वेश्चन जो था होमवर्क का, दूसरे सवाल का क्या आंसर होगा वो देखो। मैंने तुम्हें दिया था कि एक वर्ग है और इस वर्ग के चारों कोनों पर समान प्लस क्यू आवे, A Q, A B Q, A B Q और ए बी क्यू, और इसकी भुजा की लंबाई एल मान ले, ठीक है। तो पांचवा आवेश क्यू का चिन्ह, मान तथा स्थिति क्या होनी चाहिए कि ये संपूर्ण निकाय साम्यावस्था में रहे। अब पहली बात है देखो, अगर अपन इन चारों पे देखें, देखो सभी की साम्यावस्था देखनी है, इसकी भी, इसकी भी साम्यावस्था देखनी है, ये भी साम्यावस्था में रहे क्योंकि निकाय की साम्यावस्था वाला सवाल था। तो आप यहाँ पे देखो <clears throat> कि इस पर पहले हम इसे पकड़ते हैं, तो इस पर ये भी बल लगा रहा होगा, ये भी और ये भी, तो ये इसे क्या कर रहा होगा? प्रतिकर्षित इधर, ये भी इसे क्या कर रहा होगा? प्रतिकर्षित इधर, और ये भी इसे क्या कर रहा होगा? प्रतिकर्षित इधर। इसकी वजह से इस पर बल कितना लग रहा होगा? के क्यू स्क्वायर बटा एल स्क्वायर। इसकी वजह से इस पर बल के क्यू स्क्वायर बटा एल स्क्वायर, और इसकी वजह से इस पर बल, तो बेटा अगर ये एल है, ये भी एल है, ये तो सारी लंबाइयां एल हो गई ना, तो ये कितना हो गया? रूट टू एल, ये एल ए एल, तो ये कितना हो गया? रूट टू एल, तो इसकी वजह से इस पर बल कितना आएगा? के क्यू स्क्वायर बटा रूट टू एल का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे तीन, तीन बल लग रहे हैं इन तीनों के कारण। अच्छा, ऐसे ही इस पर भी ये बल लगा रहा होगा इधर, इस पर भी ये बल लगा रहा होगा इधर, और ये बल लगा रहा होगा इधर। ऐसे ही प्रत्येक आवेश पर इस तरीके से बल लग रहे होंगे। पहली बात तो ये। अब चूँकि अपन एक से ही देख लेना, बाकी सब पे तो सेम है ही। तो देखो इस पर कुल बल कितना लग रहा है, तो देखो ये वाला बल और ये वाला बल, ये दोनों 90 डिग्री पे, ये वाला और ये वाला 90 डिग्री पे, और दोनों का देखो मान समान है कितना, के क्यू स्क्वायर बटा एल स्क्वायर, और इसका भी के क्यू स्क्वायर बटा एल स्क्वायर। इन दोनों का परिणामी इसी दिशा में तो आएगा। जब दो सदिश एक दूसरे के लंबवत हों और मान में, मापांक में समान हो तो उनका परिणामी क्या आता है, उनका परिणामी बिल्कुल बीच में आता है। ये अपन पहले भी देख चुके हैं, आपने सदिश के कहीं सवाल भी किए होंगे। तो इधर ये बल ही लग रहा है और इसी की दिशा में इन दोनों का भी परिणामी आ जाएगा। तो इस दिशा में जो परिणामी बल होगा किसी भी आवेश पर, देखो मैं यहाँ पे नया डायग्राम बना के बताता हूं।
कि इस पर जो कुल बल लग रहा होगा इधर लग रहा होगा, कितना कितना, एक तो ये लग ही रहा था के क्यू स्क्वायर बटा रूट दो एल का होल स्क्वायर, इसे क्या लिख सकते हैं, टू एल स्क्वायर प्लस इन दोनों का परिणामी, तो दो सदिश जो 90 डिग्री पे हैं उनका परिणामी क्या होगा, जब मान में समान होते हैं तो रूट टू इंटू किसी भी एक बल का मान, तो plus root two into K Q square बटा एल स्क्वायर। याद है ना, दो सदिश, मान लो ये भी ए है ये भी ए है, तो परिणामी कितना होता है, रूट टू है। तो इसी में इसको जोड़ दो क्योंकि दोनों के ऐसे ही इस पे भी लग रहा होगा, इस पे भी लग रहा होगा और इस पे भी लग रहा होगा। पहली बात तो ये। अब ऐसे सभी पे लग रहा होगा, इतना ही, इस पे भी इतना, इस पे भी इतना, इस पे भी इतना। अब पहली बात, अगर मुझे इस पर कुल बल जीरो करना है और इस पर भी कुल बल जीरो करना है, इस पर भी कुल बल जीरो करना है, इस पर भी कुल बल जीरो करना है, तो ऐसी स्थिति कब संभव है, जब अपन जो पांचवा आवेश है बिल्कुल सेंटर पे रखें, सेंटर पे रखें और मानना कि वो कितना है, क्यू। अब ये क्यू इस प्रकार का होना चाहिए कि इस बल को, इस बल को, इस बल को और इस बल को निरस्त कर दे। तो निरस्त कब करेगा, जब ये माइनस का होगा। क्यों? क्योंकि इस पर ये जो क्यू है, या ये वाला क्यू है, या ये वाला क्यू है, या ये वाला क्यू है, इनको इस पर ये आकर्षण बल लगा है पीछे, इधर भी ये लगे, इधर भी ये लगे और इधर भी ये लगे। तो इस बल, इस, इस क्यू के कारण इस पर जो बल लग रहा है वो पीछे लगना चाहिए। तो पीछे लगने के लिए अगर ये प्लस का है तो किसका होना चाहिए, माइनस। तो हमने दो चीजें तो पता कर ली, कौन कौन सी, एक तो इसका चिन्ह वो कैसा होना चाहिए, माइनस, और ये बिल्कुल कहां पे होना चाहिए, सेंटर पे। सेंटर पे क्यों? क्योंकि देखो सेंटर पे रहेगा तभी तो सभी से समान दूरी पर रहेगा, इसलिए समान बल आरोपित करेगा चारों पे। तो इधर पीछे बल लगना चाहिए। अब ये बल कितना लगना चाहिए, ये बल इतना लगना चाहिए कि इसको निरस्त कर दे। और इसको निरस्त कब करेगा, जब ये विपरीत दिशा में समान मापांक का होगा। इसका मतलब बेटा ये दूरी कितनी होगी रे, तो इस पूरी दूरी की क्या होगी, आधी, यहां से यहां तक की दूरी पूरी दूरी की आधी, पूरी दूरी की आधी मतलब रूट टू एल बटा दो, तो ये कितना आ जाएगा, एल बटा रूट दो। इसका मतलब क्या लिख सकते हैं हम, देखो ध्यान से, के क्यू स्क्वायर बटा two L square plus root two K Q square बटा एल स्क्वायर, ये बराबर होना चाहिए, ये मापांक बराबर होना चाहिए इन दोनों के बीच में लगने वाले बल, स्थिर वैद्युतिकी बल के मापांक के। तो इन दोनों के बीच में लगने वाले स्थिर वैद्युतिकी बल कितना है, के क्यू क्यू बटा एल बाई रूट टू का होल स्क्वायर। तो एल बाई रूट टू का होल स्क्वायर करोगे तो ये तो एल स्क्वायर, रूट टू का स्क्वायर करोगे तो दो, लेकिन वो दो कहां चला जाएगा, ऊपर इधर। आई बात समझ में? अब इसे सोल्व कर लो इस क्यू के लिए। तो इस क्यू के लिए जब सोल्व करोगे तो देखो क्या आएगा, यहां से क्या कॉमन आ रहा है, तो यहां से कॉमन आ रहा है एल स्क्वायर, तो एल स्क्वायर कॉमन लेके इधर से कट जाएगा और ऊपर से के क्यू भी कॉमन आ रहा है। तो देखो क्या होगा, इधर से के क्यू स्क्वायर कॉमन आ रहा है तो क्या लिख दूंगा, के क्यू स्क्वायर बटा एल स्क्वायर, अंदर कितना बचा one upon two plus root two बराबर टू के क्यू क्यू बटा एल स्क्वायर। एल स्क्वायर से एल स्क्वायर कट गया, इस के क्यू से ये के क्यू यहाँ क्यू बचा, इसका मतलब, और इस दो को भी कहाँ ले आए नीचे, तो यहाँ से जो अपना फाइनल आंसर आएगा वो क्या आएगा, फाइनल आंसर मैं यहाँ पे लिख देता हूं, इसे मिटा रहा हूं मैं, है ना। तो फाइनल आंसर जो आया वो कितना आया देखो, फाइनल आंसर आया क्यू बराबर क्यू बराबर क्यू, ये दो भी नीचे आ जाएगा, क्यू बटा दो, एक बटा दो प्लस रूट दो। इसे एलसीएम एलसीएम लेके आप आ, लिख सकते हो, तो क्यू बराबर कितना आ जाएगा देखो, दो को भी अंदर ले जाओ, इसका एलसीएम ले लो तो कितना आ जाएगा Q one plus two root two divide by four, और चिन्ह कैसा होना चाहिए माइनस, वो तो अपन पहले भी देख चुके हैं। तो इस बड़े क्यू का मान, तो इसकी स्थिति कहां पे होनी चाहिए सेंटर पे, आ, कितने मान का होना चाहिए, इतने मान का, इतने मान का, और चिन्ह कैसा होना चाहिए माइनस। तो सेंटर पे ऋणात्मक आवेश और कितने मान का, इतने मान का, जब आप रखोगे तो चारों के बल को निरस्त कर देगा। देखो इसके बल को जीरो कर ही दिया, जब इतना रखोगे ना चार्ज तो ये बल, इस बल को ये निरस्त कर देगा, ऐसे ही इस बल को भी निरस्त कर देगा। क्यों? क्योंकि यहां पे रखा तो ये इस पर भी बल लगा रहा है, इस पर भी लगा रहा है, इस पर भी लगा रहा है, इस पर भी लगा रहा है, लेकिन किधर, पीछे की तरफ। इसका मतलब, और खुद तो साम्यावस्था में ही, खुद तो साम्यावस्था में ही कैसे, देखो ये इस पर बल किधर लगा रहा होगा, ये इस पर बल इधर, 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 इसको ये निरस्त कर देगा, इसको ये निरस्त कर देगा। इसका मतलब जो पांचवा आवेश है वो भी साम्यावस्था में है। तो इनकी साम्यावस्था तो देख ही ली चारों की, पांचवा आवेश भी किसमें हो गया, साम्यावस्था में। इसका मतलब ये निकाय किसमें रहेगा, साम्यावस्था में। कब? जब आप इस माइनस क्यू को कहां पे रख दोगे, सेंटर पे, और क्यू का मान कितना होना चाहिए बड़े वाले का, इतना, और चिन्ह कैसा होना चाहिए, माइनस। ये इस सवाल का क्या है आंसर। चलो अब जो आज का अपना टॉपिक है वो टॉपिक है स्थिर वैद्युतिकी बल पर माध्यम का प्रभाव। क्या टॉपिक है? स्थिर वैद्युतिकी बल पर माध्यम का प्रभाव। तो आइए अपन उसे आगे पढ़ते हैं। स्थिर वैद्युतिकी बल पर माध्यम का प्रभाव, माध्यम का प्रभाव। पहली बात मैंने बोला था तुम्हें कि <clears throat> माध्यम चेंज होने पे ये बल चेंज हो जाता है। तो देखो, माना कि अभी तक जो दो बिंदु आवेश थे, वो दोनों बिंदु आवेश किसमें रखे हुए थे? हवा में या निर्वात में, वैक्यूम में। तो इन, यदि ये दोनों आर दूरी पर थे तो इस पर बल कितना लग रहा था बेटा? दोनों के मध्य लगने वाला स्थिर वैद्युतिकी बल, उसका मापांक कितना था? एफ बराबर के क्यू, इसे Q1 बोलते, इसे Q2 बोल देते, Q1 Q2 बटा आर स्क्वायर. और के को क्या लिख रहे थे अपन? One upon four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर स्क्वायर. ये हमने बोला था। अब एक चीज बताओ, मैंने बोला था उस दिन कि ये क्या चीज है, इसे बोलते हैं निर्वात की विद्युतशीलता। निर्वात की विद्युतशीलता, इसका मतलब ये किसमें रखे हुए हैं, हवा में या निर्वात में? ठीक। अब अगर हवा में या निर्वात में, इसका मान भी अपन देख चुके थे, के को ऐसे लिखा जाता है, और के क्या है? के है स्थिर वैद्युतिकी नियतांक। इतना बल लग रहा था। लेकिन अगर ये तो किसमें था, निर्वात में बोल दो या हवा में बोल दो, एयर में, ये दोनों आवेश आर दूरी पे। अगर मान लो कि मैं आपसे बोलूं स्थिति नंबर दो कि इन्हीं दोनों आवेशों को आर दूरी पर तो रखा, लेकिन अब इनके बीच में क्या आ गया, माध्यम। माध्यम, तो इन दोनों आवेशों को माध्यम में डुबो दिया, ऐसा समझो कि दोनों को आवेश को आर दूरी पर तो रखा, लेकिन अब ये किसमें है, किसी माध्यम में हो, माध्यम पानी भी हो सकता है, तेल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो फिर इन पर जो बल लगेगा ना, वो बल होगा F बराबर one upon four pi epsilon. देखो यहाँ पे एक अंतर समझना, ये है एप्सिलॉन नोट, नोट मतलब ये जीरो लग रहा है, ये तो एप्सिलॉन है, इसके नीचे जीरो लग रहा है, तो ये बात किसकी कर रहे हैं, निर्वात की। लेकिन अब जब यहाँ पे आप एप्सिलॉन लिखोगे तो बात किसकी आ गई, माध्यम की, और ये कितना हो जाएगा, क्यू वन क्यू टू बटा आर स्क्वायर. जहां पर ये एप्सिलॉन क्या है, इसे बोलते हैं माध्यम की विद्युतशीलता, माध्यम की विद्युतशीलता। तो क्या सीखे अपन कि सर जब हवा में है तो एप्सिलॉन नॉट, और जब माध्यम में है तो एप्सिलॉन, जहां पे एप्सिलॉन को क्या बोलते हैं, माध्यम की विद्युतशीलता। अगर मैं इस समीकरण को एक नाम दे दूं और इस समीकरण को दो नाम दे दूं, इसे अपन एफ माध्यम बोल दूं, इसे मैं माध्यम लिख रहा हूं, और इसको क्या लिख रहा हूं, एफ निर्वात या हवा, ठीक है ना। इसे बोल देते हैं समीकरण नंबर एक और इसे बोल देते हैं समीकरण नंबर दो। अब मैं इन दोनों को मिटा रहा हूं और मिटा के समीकरण एक में समीकरण दो का भाग दे रहा हूं। ध्यान से सुनना, समीकरण एक में किसका भाग दे रहा हूं, समीकरण नंबर दो का। तो जब समीकरण नंबर एक में दो का भाग दिया तो देखो हमें क्या मिलेगा, तो equation one divide by equation number two, तो equation one divide by equation number two, तो हमें क्या मिला, एफ निर्वात बटा एफ माध्यम। पहली बात तो ये एफ से एफ डिवाइड हो गया, बटा one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर स्क्वायर बटा one upon four pi epsilon Q one Q two बटा आर स्क्वायर. इससे तो ये कैंसिल हो जाएगा, फोर पाई से फोर पाई कैंसिल, एप्सिलॉन कहां चला जाएगा, ऊपर। तो यहां पे क्या आया, एफ निर्वात बटा एफ माध्यम बराबर कितना आया, एप्सिलॉन बटा एप्सिलॉन नॉट, एप्सिलॉन बटा एप्सिलॉन नॉट. और बेटा इसे बोला जाता है एप्सिलॉन आर. कितने सारे पद हैं, इन सारे टर्म्स को आपको याद रखना। यह है एप्सिलॉन। एप्सिलॉन क्या है, माध्यम की विद्युतशीलता। एप्सिलॉन नॉट क्या है, निर्वात की विद्युतशीलता। फिर सर ये एप्सिलॉन आर क्या है, इसे बोला जाता है सापेक्ष विद्युतशीलता। सापेक्ष विद्युतशीलता, या यूं बोल दो माध्यम की सापेक्ष विद्युतशीलता, इसे बोला जाता है सापेक्ष विद्युतशीलता। एप्सिलॉन आर क्या है, सापेक्ष विद्युतशीलता। एप्सिलॉन क्या है, माध्यम की विद्युतशीलता। और एप्सिलॉन नॉट क्या है, निर्वात की विद्युतशीलता। अब सीखो, अगर आपसे बोला जाए कि सापेक्ष विद्युतशीलता क्या है, तो इसकी परिभाषा क्या लिख सकते हो कि सापेक्ष विद्युतशीलता बराबर होती है किसके, उन दो बलों के अनुपात के, उन दो बलों के अनुपात के, और दोनों बल कब कब लग रहे हैं, जब दो आवेशों को एक बार तो रखा आर दूरी पर निर्वात में, और जब दो आवेशों को एक बार रखा किसी माध्यम में। तो सापेक्ष विद्युतशीलता उन दो बलों के अनुपात के बराबर होती है जो बल दो आवेश जो एक दूसरे से आर दूरी पर रखे हैं तब उनके मध्य निर्वात में बल लग रहा है, और उन्हीं दोनों आवेशों को जब हम रखते हैं किसी माध्यम में तब उनके मध्य जो बल लग रहा है उन दोनों बलों का अनुपात किसके बराबर होता है, सापेक्ष विद्युतशीलता के। क्लियर? तो सापेक्ष विद्युतशीलता एफ निर्वात बटा एफ माध्यम, एफ निर्वात बटा एफ माध्यम, जहां पे एफ निर्वात का मतलब जब दो आवेश निर्वात में रखे हैं तब उनके मध्य लगने वाले बल तथा जब दो आवेश उसी समान दूरी पर किसी माध्यम में रखे हुए हैं तब उनके मध्य लगने वाले बल का अनुपात क्या कहलाता है, सापेक्ष विद्युतशीलता। या यूं बोल दो कि माध्यम की विद्युतशीलता तथा निर्वात की विद्युतशीलता का अनुपात भी किसके बराबर होता है, सापेक्ष विद्युतशीलता। तो आप तो या तो बलों से परिभाषित कर दो या फिर विद्युतशीलताओं से परिभाषित कर दो, किसको, सापेक्ष विद्युतशीलता को। ये आपको लिखनी है नोटबुक में। तो ये एप्सिलॉन आर आ गए, इसे बोलते हैं सापेक्ष विद्युतशीलता। अब यहां से देखो और क्या क्या लिख सकते हैं अपन, यहां से लिख सकते हैं कि जो एप्सिलॉन, एप्सिलॉन है, जो क्या है एप्सिलॉन, वो कितना आया, एप्सिलॉन नॉट बटा epsilon naught into epsilon R. Epsilon क्या है, epsilon naught into epsilon R, ठीक है ना। मतलब सापेक्ष विद्युतशीलता इंटू निर्वात की विद्युतशीलता बराबर सापेक्ष विद्युतशीलता इंटू सापेक्ष विद्युतशीलता इंटू निर्वात की विद्युतशीलता बराबर माध्यम की विद्युतशीलता, और इधर माध्यम की विद्युतशीलता बटा निर्वात की विद्युतशीलता बराबर सापेक्ष विद्युतशीलता, वही किसके बराबर होता है, एफ निर्वात बटा एफ माध्यम। और देखो आप यहां से हम एक और चीज देखते हैं, देखो एफ निर्वात बटा एफ माध्यम बराबर कितना आया, एप्सिलॉन आर। अब देखो इधर जब आपने माध्यम में रखा था तो एफ माध्यम कितना लिखा था हम लोगों ने पहले, इक्वेशन नंबर टू याद करो, एफ माध्यम बराबर कितना था, वो था one upon four pi, one upon four pi epsilon Q one Q two बटा आर स्क्वायर, ये लिखा था। एप्सिलॉन की जगह रख सकता हूं मैं, तो जब आप इसे लिखोगे तो एफ माध्यम बराबर कितना आया, one upon four pi epsilon naught into epsilon R Q one Q two बटा आर स्क्वायर। बेटा one upon four pi epsilon naught, देखो इसे ये भी तो लिख सकते हैं ना, one upon epsilon R into one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर स्क्वायर। ये क्या है, ये तो निर्वात में लगने वाला बल है ना। तो एफ माध्यम बराबर कितना हुआ, ध्यान से देखो, तो एफ माध्यम बराबर, एफ माध्यम बराबर, ये तो एफ निर्वात है ना, तो एफ निर्वात बटा एप्सिलॉन आर, ये दोनों में आ गया संबंध। तो एफ माध्यम बराबर एफ निर्वात बटा एप्सिलॉन आर। आप डायरेक्टली यहां से भी लिख सकते थे, एफ माध्यम को इधर ले जाते एप्सिलॉन आर नीचे आ जाता, तो एफ, एफ माध्यम बराबर एफ निर्वात बटा एप्सिलॉन आर। तो अगर आपको किसी माध्यम की विद्युतशीलता दे रखी है और निर्वात में लगने वाला बल पता है, तो उस माध्यम की विद्युतशीलता का निर्वात में लगने वाले बल में भाग दे दो, तो आपको माध्यम में लगने वाला बल मिल जाएगा। जैसे मान लो आपको सवाल दे दिया जाए कि जब दो आवेश आर दूरी पर हैं तो उनके मध्य लगने वाला स्थिर वैद्युतिकी बल 25 न्यूटन है, जब वो दोनों किसमें रखे हुए हैं, हवा में। आपसे बोला जाए कि यदि एक माध्यम जिसकी सापेक्ष विद्युतशीलता पांच, पांच है, क्या है पांच, तो बताओ, तो बताओ कि माध्यम में लगने वाला बल कितना होगा। तो इसमें कितना बल लग रहा था, 25 बटा इसका मान कितना दे रखा है 5, तो 25 बटा 5 कितना आ जाएगा, 5 न्यूटन। एक और बात बेटा, सापेक्ष विद्युतशीलता की जो इकाई होगी वो कितनी होगी, तो देखो ये है माध्यम की विद्युतशीलता, ये है निर्वात की विद्युतशीलता, तो ये भी विद्युतशीलता, ये भी विद्युतशीलता, तो दोनों इकाइयां कट जाएगी, तो ये क्या है, विमाहीन राशि। तो पहली बात ये क्या है, विमाहीन होती है, ये भी ध्यान रखना। ये क्या होती है, विमाहीन। और आपको पता है निर्वात की विद्युतशीलता या माध्यम की विद्युतशीलता, इन दोनों की विमा, इन दोनों का मात्रक अपन पहले भी निकाल चुके हैं, विमाहीन या यूं बोल दो मात्रकहीन, मात्रकहीन राशि है कौन? सापेक्ष विद्युतशीलता एक मात्रकहीन राशि है, जबकि ये मात्रकहीन राशि नहीं है। ये भी मात्रकहीन राशि नहीं है, ये भी नहीं है। याद है इसकी तो अपन ने निकाली थी, जो इसकी है वही इसकी है। तो जब आपसे बोला जाए माध्यम की विद्युतशीलता तो उसका मात्रक होगा, वो पहले निकाल के बता चुका। निर्वात की विद्युतशीलता उसका भी मात्रक होगा, लेकिन सापेक्ष विद्युतशीलता एप्सिलॉन आर उसका कोई मात्रक नहीं होगा। क्लियर बात? तो ये आया। अब देखो इसमें और भी क्या-क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं, इनको आप ध्यान रखना बिल्कुल कंठस्थ तरीके से। देखो अगर ये फॉर्मूला कौन सा, one upon four pi epsilon naught epsilon R, जैसे दो आवेश हैं Q1 और Q2, निर्वात में रखे हैं तब तो हम खूब बातें करी चुकी। मान ली इन दोनों के बीच में पूरा माध्यम भरा हुआ है, यहां से यहां तक सभी जगह पे माध्यम है, तभी जाके आप ये फॉर्मूला लगा सकते हो। पहली बात कौन सा, one upon four pi epsilon, इस एप्सिलॉन को क्या लिख सकते हैं, epsilon naught epsilon R, Q one Q two बटा आर स्क्वायर. ये फॉर्मूला तब मान्य है जब दोनों आवेशों के मध्य, दोनों आवेशों के मध्य मध्य संपूर्ण भाग, पूर्ण भाग में माध्यम उपस्थित हो, संपूर्ण भाग में क्या हो, माध्यम उपस्थित हो। ठीक। अच्छा, ये तो कब मान्य है, जब संपूर्ण भाग में माध्यम हो, मतलब यहां से यहां तक पूरा का पूरा भाग माध्यम से भरा हो, तब जाके ये सूत्र मान्य है। लेकिन अगर कुछ स्थितियों में ये आपको Q1 आवेश दे दिया, ये Q2 आवेश दे दिया और बोला गया कि केवल इतने ही भाग में माध्यम उपस्थित है, ये बहुत इंपॉर्टेंट सूत्र हैं सारे, बच्चे फंस जाते हैं इनमें। माना कि यहां से यहां तक की दूरी कितनी है, आर, ये कुल दूरी, लेकिन इस कुल दूरी का केवल यह भाग और इस भाग को मान लिया डी, केवल डी भाग में ही माध्यम उपस्थित है जिसकी सापेक्ष विद्युतशीलता दे रखी है कितनी, एप्सिलॉन आर। केवल डी भाग में ही क्या है, क्या, क्या उपस्थित है, क्या बोला मैंने, केवल डी भाग में ही माध्यम उपस्थित है, बाकी यहां से यहां तक हवा और यहां से यहां तक भी क्या है, हवा। इसका मतलब डी, केवल डी भाग में ही क्या है, तो माध्यम कितने भाग में है, केवल डी, और डी आर से छोटा है, ये भी अपने को पता है, D is less than R, ये भी अपने को पता है। तो इसका मतलब इस भाग में भी हवा है, इस भाग में भी हवा है, केवल डी भाग तक ही तो क्या है, माध्यम भरा हुआ है। फिर इस स्थिति में केवल डी भाग में ही जब माध्यम उपस्थित हो उस स्थिति में जो फॉर्मूला लगेगा एफ बराबर माध्यम का, ये वाला है, ये वाला, ये वाला कब लगाना है? जब पूरे भाग में माध्यम हो, और ये वाला कब लगाना है? जब कुल दूरी के कुछ भाग में ही माध्यम हो। तो एफ माध्यम ये कब लगाना है? जब कुछ भाग में ही, कुछ भाग में ही माध्यम हो, तब आपको ये फॉर्मूला याद रखना है। और फॉर्मूला क्या है? One upon four pi epsilon naught Q one Q two बटा R minus D plus D under root epsilon R का होल स्क्वायर। दिख रहा है? One upon four pi epsilon naught Q one Q two बटा R minus D plus D under root epsilon R और इसका पूरे का क्या है? स्क्वायर। ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, इस फॉर्मूले को आप याद रखना। ये फॉर्मूला कब लगाना है? जब सम, जब कुछ भाग में दिया जाए, आपसे जैसे यहाँ से यहाँ तक पूरा हवा है और कुछ भाग में एक रख दिया, कुछ पानी वानी डाल दिया इतने से भाग में डी दूरी तक, ठीक है, तो फिर आप ये फॉर्मूला लगाओगे। अब देखो एप्सिलॉन आर का मान, एप्सिलॉन आर का मान, ये बातें एप्सिलॉन आर ये होता है एक किसके लिए? हवा या निर्वात के लिए। हवा या निर्वात के लिए एप्सिलॉन आर का मान कितना होता है? एक, वन। और एप्सिलॉन आर का मान अनंत होता है किसके लिए? चालकों के लिए। जो चालक होते हैं ना, तो चालक के लिए एप्सिलॉन आर का मान कितना होता है? अनंत। और हवा या निर्वात के लिए कितना होता है? एक। क्लियर बात? अब जैसे मान लो कि मा, मान लो आपसे बोल दिया जाए कि इस जगह पे वन रखो, तो वन रखो तो इसका मतलब डी भाग में भी क्या आ गई? हवा। डी भाग में भी क्या आ गई? हवा। तो यहाँ तो हवा थी, यहाँ भी हवा थी, यहाँ पे भी क्या आ गई? हवा। आपसे सवाल दिया कि साहब यहाँ से यहाँ तक डी भाग में भी हवा है, तो इस जगह तो फिर ये फॉर्मूला ये हो जाना चाहिए, ये फॉर्मूला ये हो जाना चाहिए। देखिए इससे आ रहा है नहीं आ रहा, तो इसकी जगह क्या रख देंगे? वन। वन रखोगे तो देखो यहाँ क्या गया, R minus D plus D into one, ये डी से ये डी कैंसिल हो जाएगा, तो केवल आर स्क्वायर ही तो बचा, तो फॉर्मूला तो वही आ गया कितना, one upon four five epsilon naught Q one Q two बटा आर स्क्वायर. यही तो फॉर्मूला यहाँ पे तो माध्यम मान रहे थे, लेकिन हवा अगर होती तो हवा के लिए क्या लिखते हैं, one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर स्क्वायर. ये तो अपन ने माध्यम के लिए लिख रखा है। हाँ, अगर मान लो आपसे बोला जाए कि पूरे भाग में माध्यम भर दिया जाए इस जगह, तो पूरे भाग में माध्यम भर दो, तो पूरे भाग में माध्यम भर दोगे तो इसका मतलब क्या हो गया, आर बराबर डी, तो आर बराबर डी आ जाएगा, आर बराबर डी कर दो, इस डी से आर कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे कितना बचेगा, इसका होल स्क्वायर करोगे तो D square into epsilon R, तो एप्सिलॉन आर इधर आ जाएगा भाई, इसका अंडर रूट हट जाएगा ना, जैसे इधर करके बताता हूं मैं, इसे मिटा दूं, तो ये फॉर्मूला सब जगह पे वैलिड है। जैसे कुछ भाग में था, आप ये याद रखो, और मान लो इसी को अपन को संपूर्ण भाग में बदलना हो तो, तो संपूर्ण भाग में बदल दिया जाए, इसका मतलब आर बराबर डी, आर बराबर डी रख दो, तो आर बराबर डी रखोगे तो देखो क्या आ जाएगा, एफ माध्यम बराबर one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटा R minus D plus D under root epsilon R का होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला होता है। अब डी से आर कैंसिल हो गया, डी से आर कैंसिल होते हैं क्या आ गया, एफ माध्यम बराबर one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon D square into epsilon R. Formula तो वही आ गया ना, और यहां पे डी बराबर आर रख दो तो यहां भी आर स्क्वायर हो जाएगा। तो ये वाला फॉर्मूला हर जगह पे वैलिड है, केवल आपको ये बोल दिया जाए कि डी दूरी पर है तो ये फॉर्मूला याद रखना ज्यादा फायदेमंद है। तो ओवरऑल बात, अगर पूरे माध्यम में, पूरे जगह पे, पूरे दोनों आवेशों के बीच की पूरी जगह यदि माध्यम से भरी है तो फिर कौन सा फॉर्मूला लगा दोगे, ये वाला। कुछ भाग में माध्यम भरा हुआ है तो ये वाला, और अगर बिल्कुल बीच में हवा भरी है या निर्वात है तो फिर जो अब तक अपन पढ़ते हुए हैं वो। तो आपको ये सारी चीजें याद होनी चाहिए। एप्सिलॉन आर, एप्सिलॉन और एप्सिलॉन नोट का मतलब पता होना चाहिए तीनों। एप्सिलॉन आर एक विमाहीन और मात्रकहीन राशि है। एक और बात बेटा, मैं आपसे एक बात पूछता हूं सिंपल, क्या कि हमने बोला कि जब दोनों आवेशों के बीच में कोई माध्यम आ जाए तो दोनों आवेशों के, दोनों आवेशों पर जो बल है स्थिर वैद्युतिकी बल, वो परिवर्तित हो जाता है। इस बात को और कंसेप्चुअल मैनर में ध्यान से सुनना, कैसे देखेंगे। Q1 और Q2 इन दोनों के बीच में मान लो आपने कोई माध्यम भर दिया। अब माध्यम भरते हैं ना, तो मान लो ये भी प्लस का है और ये भी प्लस का है। अभी मान लो इन दोनों के बीच में हवा है तो ये दोनों प्लस हैं, तो ये भी इसे क्या कर रहा होगा, प्रतिकर्षित किधर, इधर, कितने बल से हैं, तो क्या लिख दोगे, one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर स्क्वायर. दोनों के बीच की दूरी आर है, ये भी इसे क्या कर रहा होगा, प्रतिकर्षित, ये तो पहले ही देख चुके हैं, one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर स्क्वायर. ठीक है सर। अब अगर ये तो स्थिति नंबर एक, स्थिति नंबर दो, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो अब मैं बता रहा हूं। मान लो ये आवेश है Q1, ये आवेश है Q2, ये अभी भी प्लस का है और ये अभी भी प्लस का है। अब बीच में कौन आ गया, माध्यम। ठीक, वो चेंज क्यों होता है, इसका आंसर अब मैं दूंगा। बल प्रभावित होता है लेकिन होता क्यों है। अब आपसे पूछा जाए कि Q1 और Q2 के बीच में लगने वाला बल Q1 और Q2 के बीच में जो बल लग रहा था वो किस तरीके से चेंज होगा वो देखो ध्यान से। अब अगर ये माध्यम है यहां से यहां तक पूरा, तो अब देखो होता क्या है। इतनी सी बात समझो आगे, आगे जब मैं तुम्हें जब और भी चीजें पढ़ाऊंगा तो उस टाइम पे हम और क्लियर करेंगे। अभी के लिए आप ये ध्यान रखो कि इनमें ये जो माध्यम होता है ना, तो ये है प्लस आवेश। अब ये प्लस आवेश इस माध्यम के माइनस को अपनी तरफ क्या कर लेगा, इस जगह इकट्ठा कर लेगा। ये वाला प्लस इस वाले माइनस को अपनी जगह इकट्ठा कर लेगा। ऐसे ही ये वाला प्लस इसके नजदीक माइनस को इकट्ठा कर लेगा। और बेटा माध्यम के अंदर छोटे छोटे द्विध्रुव होते हैं। द्विध्रुव मतलब एक प्लस और माइनस का जोड़ा, एक प्लस और माइनस का क्या हुआ, जोड़ा। लेकिन ये इसके नजदीक क्यों आ गए, इसके नजदीक इसलिए आ गए क्योंकि इस प्लस ने इस माइनस को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लिया और इस प्लस ने इस माइनस को, और इसके साथ में हमेशा प्लस जुड़ा हुआ है, इसे बोला जाता है द्विध्रुव। द्विध्रुव मतलब एक प्लस माइनस का जोड़ा। तो इस तरीके से छोटे छोटे द्विध्रुव होते हैं। वो द्विध्रुव क्या होते हैं, पोलेराइज हो जाते हैं, ध्रुवित हो जाते हैं। तो ये माइनस और इसके साथ ये प्लस। तो इनमें क्या होता है कि जैसे ही आप माध्यम में रखते हो किसको, भाई हवा थी या निर्वात था तब तो ऐसा कोई माध्यम वाली बात थी नहीं, लेकिन जैसे ही आपने इन दोनों के बीच में कोई माध्यम रखा या इन दोनों को किसी माध्यम में डुबोया, पूरा डुबो दो, तब भी यही होगा। तो क्या हुआ, इस माध्यम के में जो द्विध्रुव हैं, माध्यम में जो क्या है द्विध्रुव, शब्दों को ध्यान रखना, आगे बहुत काम आने वाली चीज है। जो द्विध्रुव हैं वो क्या हो जाते हैं, ध्रुवित हो जाते हैं। ध्रुवित का मतलब, ध्रुवित का मतलब आप ऐसे समझो कि ये जो प्लस है इसके पास में माइनस इकट्ठा हो जाएगा। अब देखो ये माइनस जब इसके पास इकट्ठा होगा तो बेटा इन दोनों के बीच में भी बल लगने लगेगा। इसका मतलब इस आवेश, इस Q2 इस पर Q1 पर कितना बल लगा रहा था, कितना, one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर स्क्वायर. जो यहां लगा रहा था अभी भी Q2 Q1 पर उतना ही बल लगा रहा है। ध्यान से सुनना, Q2 Q1 पर अब कितना लगा रहा है माध्यम में रखने के बाद, उतना ही लगा रहा है जितना निर्वात में लगा रहा है। और Q1 Q2 पर उतना ही लगा रहा है जितना निर्वात में लगा रहा था। अब इस माइनस के कारण, ये माइनस नजदीक आया ना, देखो ये तो दूर है और ये पास है, तो ये पास वाला अट्रैक्ट करेगा और ये दूर वाला इसे रिपेल करेगा। लेकिन जो प्रभावी बल होगा इस माइनस के कारण ही तो होगा, क्योंकि माइनस वाला पास है। आपको पता है स्थिर वैद्युतीय बल दूरी के साथ क्या होता है, परिवर्तित होता है, जिसकी कम दूरी वो ज्यादा बल लगाएगा। इसका मतलब है माइनस वाले के कारण इस पर बैक डायरेक्शन में भी बल लगने लगेगा, ये वाला पीछे की दिशा में भी बल, ऐसे ही इस पर भी पीछे की दिशा में बल लगने लगेगा। इसका मतलब ये कौन सा बल है, ये वाला, ये वाला बल, ये वाला या ये वाला कौन सा बल है, जो Q2 Q1 पर लगा रहा है या Q1 Q2 पर बल लगा रहा है, वो तो अभी भी इतना ही लग रहा है। लेकिन इन द्विध्रुवों के ध्रुवण के कारण, माध्यम के द्विध्रुवों के ध्रुवण के कारण इस Q1 पर भी पीछे की तरफ और इस Q2 पर भी पीछे की तरफ बल लगता है। इसका मतलब इस पर कुल बल क्या हो गया, परिवर्तित, और इस पर भी कुल बल क्या हो गया, परिवर्तित। और कुल बल जो परिवर्तित हुआ, वो कुल बल परिवर्तित होने के बाद हम क्या लिखते हैं, एफ माध्यम बराबर one upon four pi epsilon naught epsilon R Q one Q two बटा आर स्क्वायर. बात को समझे? तो ये जो आप लिख रहे हो ना, ये एफ माध्यम, तो क्या एफ माध्यम इसके द्वारा इस पर बल है क्या? नहीं, इसके द्वारा इस पर तो अभी भी उतना ही बल लग रहा है। तो फिर ये क्या है, किसी भी आवेश पर लगने वाला कुल बल। तो ये क्या है, किसी भी आवेश पर लगने वाला कुल बल, आवेश पर लगने वाला कुल बल, कुल बल। तो आपसे पूछा जाए क्या माध्यम जब रख दिया जाता है, क्या रख दिया जाता है, जब माध्यम रख दिया जाता है, तो माध्यम जब रखेंगे तो उस माध्यम रखते ही क्या सेम रहता है, तो माध्यम के रखने पर भी, माध्यम के रखने पर, रखने पर पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट फर्स्ट, Q1 द्वारा Q2 पर अथवा Q2 द्वारा Q1 पर, Q2 द्वारा Q1 पर लगने वाला बल, ला बल परिवर्तित नहीं होता, परिवर्तित नहीं होता। दूसरा, तो फिर क्या परिवर्तित होता है, किसी भी आवेश पर, किसी भी आवेश, अब वो आवेश Q1 भी हो सकता है और Q2 भी हो सकता है, ठीक है ना, दोनों किसी भी आवेश Q1 और Q2 में से किसी भी आवेश पर लगने वाला वाला कुल बल परिवर्तित होता है। ये बात समझ आई? इस पर दो जने बल लगा रहे हैं, एक तो पीछे वाला कौन, माध्यम, और एक Q2। तो इस पर कुल बल परिवर्तित हुआ है, लेकिन Q1 पर Q2 अभी भी उतना ही बल लगा रहा है जितना पहले लगा रहा था। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है ना। एक और चीज जो मैं तुम्हें बताना चाह रहा हूं कि अगर हवा में है तो कोई दिक्कत है ही नहीं, हवा के लिए तो एप्सिलॉन आर का मान कितना होता है, 1, तो वो तो बल आपको पता ही कितना होता है, one upon four pi epsilon naught Q one Q two बटा आर स्क्वायर. अगर दोनों आवेशों के बीच में, Q1 और Q2, मान लो दोनों आवेशों के बीच में क्या भर दिया जाए, चालक, तो आपको पता है कि भर दिया जाए तो F माध्यम बराबर क्या होता है रे, F माध्यम बराबर F निर्वात, F निर्वात बटा एप्सिलॉन R। तो एप्सिलॉन R का मान कितना होता है, अनंत, ए, अनंत, हाँ, तो F निर्वात बटा अनंत कितना हो जाएगा, जीरो। तो F माध्यम बराबर कितना हो जाएगा, जीरो। इसका मतलब इस आवेश पर भी कुल बल कितना लगेगा, जीरो, और इस पर भी कुल बल कितना हो जाएगा, जीरो। इसका मतलब दोनों पर लगने वाला कुल बल कितना हो जाएगा, जीरो। और Q1 द्वारा Q2 पर Q1 द्वारा Q2 पर लगने वाला बल कितना रहेगा, वही जो हवा में है, है ना। तो ये जो लिखते हैं ना अपन F माध्यम, वो क्या है, कुल बल, जबकि Q1 द्वारा Q2 पर आरोपित बल वो क्या रहता है, सेम। अब फिर क्या होता है, <clears throat> कभी कभार इस एप्सिलॉन आर को परावैद्युतांक भी कह देते हैं। क्या बोल देते हैं, परावैद्युतांक। हालांकि जब अपन कैपेसिटर पढ़ रहे होंगे तो इन पे वो डिटेल में चर्चा करेंगे। एप्सिलॉन आर को कभी कभार क्या कह देते हैं, परावैद्युतांक। तो इसके एप्सिलॉन आर के दो दो नाम हैं, एक तो माध्यम की विद्युतशील, सॉरी सापेक्ष विद्युतशीलता और परावैद्युतांक। तो आपको ये मान दिए गए रहते हैं सवाल में, और कुछ स्पेसिफिक मान हैं उनके लिए, जैसे चालक के लिए इतना, पानी वानी के लिए 81, ऐसे कुछ मान रहते हैं इनके। तो ये मान आपको दिए गए रहते हैं, तो आप इस कंसेप्ट को ध्यान से समझना और ये माध्यम का इस प्रकार प्रभाव पड़ता है। तो जब अल्प दूरी तक माध्यम भरा हो तब भी हमने सूत्र पढ़ा, जब संपूर्ण भाग में पढ़ा हो तब भी सूत्र पढ़ा, और जब दोनों के बीच में कोई माध्यम नहीं था वो भी हमने सूत्र पढ़ा। इस इस लेक्चर को ध्यान से समझना, पढ़ना। Thank you very much.